तो नमस्कार दोस्तों, ये जो आप बूटी देख रही है ना, ये एक छोटे से पेड़ के ऊपर चढ़ी हुई है, ये लता है और इसको फरीद बूटी के नाम से जानती है। फरीद बूटी, बासन बेल या फिर इसको पाताल गरुड़ी, गरुड़ी या फिर सोपर्णिका सोमबल्ली के नाम से पहचाना जाता है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी औषधि है और ये अनेकों बीमारी के आने वाली दिव्य और चमत्कारी औषधि है। कहीं कहीं इसको जल जमनी और कहीं कहीं इसको जो है सुरहेटा के नाम से जानते हैं। जल जमनी के अनेकों फायदे हैं। पहला फायदा इसमें लिकोरिया की बीमारियों के लिए। दोस्तों लिकोरिया जिनको हो जाए वे पाँच से दस ग्राम इस जलजमनी की पत्तियों को ले लें और उसे पीस कर उसका रस निकाल लें और अब इस रस में जो है बराबर पानी मिलाकर पिसी हुई मिश्री और थोड़ी काली मिर्च मिलाएं। अगर इसका मिश्रण आप सुबह शाम दो से तीन दिन अगर प्रयोग करते हैं तो दो से तीन दिन में ही असर दिखना शुरू हो जाता है। दोस्तों कमजोरी जो है बच्चों को आजकल कमजोरी ज़्यादा हो गई है, वीकनेस ज़्यादा दिखते हैं, दुबले पतले लगते हैं, खाया पिया नहीं लगता, वे कमजोरी को ये दूर करती है जल जमनी। आप प्रयोग कैसे करेंगे? जल जमनी, अश्वगंधा, सतावर, सफ़ेद मूसली और काली मूसली। जल जमनी, अश्वगंधा, सतावर, सफ़ेद मूसली और काली मूसली ये आपको लेनी है और उनको पीस करके चूर्ण तैयार करना है। अब इस चूर्ण को रोजाना एक चम्मच सुबह शाम अगर दूध के साथ सेवन करते हैं तो शरीर बलशाली और हष्ट-पुष्ट बनेगा। दोस्तों सर्पदंश के रोगियों के लिए जिसको कालिया नाग ने भी डस लिया है, अगर आप उसमें सर्पदंश के रोगियों में अगर जलजमनी का प्रयोग करते हैं तो बहुत ज़्यादा फायदा होता है। आप करेंगे क्या, अगर कभी किसी को सांप काट ले तो तुरंत आप जलजमनी की दस ग्राम जड़ों को आठ ग्राम काली मिर्च को पीसें और पानी के साथ रोगी को पिलाएं। ये उपाय हर पंद्रह मिनट के बाद करते रहें। दोस्तों ऐसा करने से जो है पीड़ित व्यक्ति को उल्टियाँ आने लगती हैं, जिससे सांप के जहर का असर कम हो जाता है। बहुत ही अच्छी औषधि है, आप जरूर प्रयोग करिएगा। और ये फोड़े फुंसियों में बहुत ज़्यादा लाभकारी है, दांत खाज में भी लाभकारी है। अगर दांत खाज खुजली कहीं पर हो गई है तो इनकी पत्तियों को पेस्ट करके लेप लगाइएगा। जिनको जोड़ों का दर्द हो, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, बदन दर्द इत्यादि ना जाने कितने प्रकार के जो शरीर में पीड़ा और दर्द होती है, उसमें आप क्या करेंगे, जल जमने की पत्तियों और इसकी जड़ को पानी की मदद से पीस कर जोड़ों पर लगाएंगे। जहाँ वाला दर्द और सूजन वाले स्थान है वहाँ पर अगर लगाते हैं तो काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए और पौरुषत्व बढ़ाने के लिए, नक्सीर को दूर करने के लिए ये औषधि बहुत ही अच्छी है। आप इसका ज़रूर प्रयोग करें। इसमें एक खास गुण होता है कि ये इसकी जड़ों का चूर्ण अगर पानी में डाल देते हैं तो पानी भी जम जाता है, इसलिए इसको जल जमनी बोला जाता है।